दोस्तों कोविट के दौरान जिस बॉलिवुट के हाथ थम गए थे कोविट के जाते ही वापस से रहा हो चुके हैं और एक आएक फिल्में रिलीस किये जा रहे हैं हाल ही में यश्राज फिल्म्स ने एक बड़ी फिल्म पठान की अनौंसमेंट की है एक छोटी सी क्लिप है जिसमें जौन इब्राहम, दिपिका पदुकोन और वोइस ओवर से स्टार कास्ट में शारुख खान के होने का पता लग रहा है पठान से जुड़ी अभी तक कोई बड़ी अपडेट नहीं आई है पर कास्टिंग में जौन दिपिका और शारुख के अलावा अस्तोश राना, डिम्पल का पारिया और सल्मान खान के होने की बात सामने आई है इस साल यश्राज फिल्म की एक बिग बजट मूवी प्रित विराज भी रिलीज होने वाली है जिसे लेकर लोगों के मन में उच्साह का माहौल है वहीं अगले साल यश्राज फिल्म्स टाइगर 3 को भी रिलीज करने वाली है जो पहले से ही लोगों के क्रेज को बढ़ा रही है प्रित विराज और टाइगर 3 के उपर हमने अलवेडी डीटेल रिव्यू बनाई है जिसे आप चाहे तो देख सकते हैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है बात करे पठान की तो ये एक मिस्ट्री से भरी ड्रामा मूवी होने वाली है लेकिन बैक्राउंड को डेख कर और वोईस ओवर्स को सुनकर पता लगता है कि ये फिल्म देश भक्ती से भरी फुली एक्शन पैक्ट होने वाली है आपकी क्या राय है ये कॉमेंट करके जरूर बताएगा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और बेल आइकन दबाना मद भूलिएगा ताकि मूवी से रिलेटेट कोई अपडेट आए तो नोटिफिकेशन बिना देरी के आप तक महोच जाए और अगर आप चाहें तो मुझे यानि शो को पेस्बूक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में मौचूद है तिल देन गुड़ बाई एंड टेक केर